आज हर दूसरे व्यक्ति को घुटनों में दर्द, आर्थराइटिस, जोड़ों का दर्द, वात रोग, वेरिकोज वेन्स की समस्या, ये सारी समस्याएँ परेशान करती हैं दोस्तों। ये सारी समस्याएँ होती हैं वात के कारण। वात को आज हम जड़ से ख़त्म करेंगे, वीडियो पे बने रहिए। हमें एक टुकड़ा जिंजर का लेना है, उसको मोटा मोटा स्लाइसिस में कट कर लें, चाहे आप इसे कूट के डाल सकते हैं। पतीले में एक गिलास पानी लिया है, इसमें अब हम डालेंगे एक टुकड़ा दालचीनी का, सभी के घरों में होता है। अगर आपके पास पाउडर है तो आप उसका भी यूज़ कर सकते हैं। इससे हमारा ब्लड का जो सर्कुलेशन है घुटनों तक अच्छी तरीके से होता है। नसें जो टेढ़ी मेढ़ी हो जाती हैं या फिर हमारी नसें कई बार ऐंठ जाती हैं, उन सब में ये हमारी बहुत ज़्यादा मदद करता है। दो ली है मैंने मसाले वाली इलायची, बहुत फ़ायदेमंद होती है वेरिकोज वेंस की समस्या के लिए। और हमारे जो गठिया हो जाती है ना, उसमें नसें ब्लॉक हो जाती हैं, उसमें भी ये हमारी बहुत हेल्प करती है। दो पत्ते लिए हैं मैंने मसाले वाले, सभी के घरों में होते हैं, नहीं है तो मार्केट में आसानी से मिल जाते हैं। आपकी बॉडी में कहीं भी वेरिकोज वेन्स की समस्या है दोस्तों, आपकी कम से कम 12 से 14 दिनों में कम से कम आपको 20% का आराम दिखना स्टार्ट हो जाएगा। जब भी हमें कोई बीमारी होती है दोस्तों तो हमें दवाई खानी भी पड़ती है और उसके ऊपर लगानी भी पड़ती है। मैं आपको लगाने के लिए भी बताऊंगी, जिससे आपको रिजल्ट 15 दिनों में बहुत बहुत अच्छे मिलेंगे। अगर आपको पेट में गर्मी हो जाती है इन काढ़ों को पीने से, तो मैं आपको बताऊंगी काढ़ा आपको कैसे पीना है। इसमें डेढ़ चम्मच मैंने धनिया डाल दिया है, साबुत धनिया जो हम मार्केट से लाते हैं ना सब्जी वगैरह के लिए, ये वही धनिया है। बहुत फ़ायदेमंद होता है हमारे ब्लड के सर्कुलेशन को अच्छा करने के लिए, हमारे हार्ट को प्रोटेक्ट करने के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। इसके इतने सारे फ़ायदे हैं। धनिया पेट में गैस को नहीं बनने देता। अब ये है काली मिर्च, पाँच से छः काली मिर्च डालनी है, पाउडर हो तो आप वो भी इसमें यूज़ कर सकते हैं। वात को ख़त्म करने में बहुत फ़ायदेमंद होती है। अब एक टुकड़ा ले रही हूँ मैं इसमें चक्री फूल का, ये मसाले वाला है, ये वेरिकोज वेन्स के लिए बहुत फ़ायदेमंद होता है दोस्तों। आप ट्राई तो कीजिए, आपको 15 से 16 दिनों में खुद बोलोगे कि मुझे कम से कम 20 से 30% आराम हो चुका है। इसको इसी तरीके से पकने दें पाँच से छः मिनट। अगर आपके पेट में जलन होती है काढ़े को लेके तो आप इसमें डाल सकते हैं एक चम्मच सौंफ। अब क्या होगा, सौंफ की तासीर दोस्तों ठंडी होती है, काढ़ा थोड़ा सा गर्म है। जैसे अब गर्मी स्टार्ट होने वाली है, काढ़े को पियोगे तो शायद आपके पेट में घबराहट हो जाए या फिर आपको बेचैनी, जलन पेट में कुछ ऐसा हो जाए, तो आप इसमें एक चम्मच सौंफ ज़रूर ऐड कीजिए। इससे क्या होगा, काढ़े की गर्मी आपको नहीं होगी, आपको काढ़े का पूरा पूरा फ़ायदा मिलेगा। तो जो काढ़ा था ना, बिल्कुल रेडी हो चुका है। अब ये वात रोग, गठिया, आर्थराइटिस, जोड़ों का दर्द, वेरिकोज वेन्स की समस्या, सबको काबू में कर लेगा। इतना ज़बरदस्त काढ़ा है। इसको छानिए आप इस तरीके से। इसमें एक चीज़ ऐसी डालूँगी जो इसकी पावर दुगनी तिगनी चौगनी कर देगा। जो बचा हुआ है ना ये, इसमें पानी डाल के आप दोबारा भी काढ़ा रेडी कर सकते हैं। अब हम इसमें डालेंगे दोस्तों जामुन का गोंद। बहुत फ़ायदेमंद होता है, अमेज़ोन पे आसानी से मिल जाता है। तो आप इसको एक चुटकी डाल लें एक गिलास पानी में। गिलास बहुत बड़ा है तो मैंने एक चुटकी डाल दिया है। इससे आपके गठिया, आर्थराइटिस, जोड़ों का दर्द, वात रोग और आपके पेट से संबंधित बीमारियाँ नहीं होंगी। आपको जगह जगह बॉडी में पेन होता है वो भी नहीं होगा। इससे आप अपने शरीर की 99% नाइन बीमारी को ख़त्म कर लोगे। इतना इफ़ेक्टिव है दोस्तों जामुन का गोंद। आप इसको इस तरीके से डाल के काढ़े में लीजिए, आप इसे वैसे भी ले सकते हैं। मैं आपको दूसरी रेमेडी भी बताने वाली हूँ, बहुत इफ़ेक्टिव है। आप इस काढ़े को रात को सोते टाइम लें। तो दूसरी तरीके से आपको कैसे करना है, आपको लेना है एक गिलास दूध। दूध थोड़ा सा गुनगुना होना चाहिए दोस्तों, ये आपको रात को सोते टाइम लेना है। और जो पहले वाला काढ़ा है वो भी आपको रात को सोते टाइम लेना है। दोनों में से कोई एक लेना है जो भी आपको सूट करे। जो लहसुन होता है उससे हमारा जो ब्लड का सर्कुलेशन है बहुत अच्छे से होता है, वात को ख़त्म करता है लहसुन। तो आपको गुनगुना दूध लेना है, दो कली लहसुन की लेनी है। रात को सोते टाइम इसको चबा चबा के खाना है लहसुन को पहले, या तो आप इसे भून लें, भून के खा सकते हैं, नहीं तो आप इसको ऐसे ही खा लें और दूध को ऊपर से पी लें। चलिए दोस्तों देखते हैं इसके साथ हमें और क्या करना है। अब हमें लेनी है एक कढ़ाई। इसमें लेना है दोस्तों हमें तिल का तेल, जो हम अमेज़ोन से बहुत महंगे महंगे ऑयल मंगाते हैं ना लगाने के लिए, जिसे बोलते हैं पेन ऑयल। दोस्तों आज वो हम अपने घर में बनाएंगे, उससे बेस्ट बनाएंगे। आपका जो दर्द है ना बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा। आप वीडियो में बने रहिए इसी तरीके से। अब मैं इसमें डालूंगी दोस्तों एक चम्मच मेथी दाना। आप सब जानते हैं बहुत इफ़ेक्टिव होता है हमारे दर्द के लिए। तो इसमें टोटल डेढ़ चम्मच डालना है आपको, तेल की क्वांटिटी थोड़ी ज़्यादा है। अब मैं इसमें डालूंगी चार से पाँच लहसुन की कली। इनको आपको छीलने की ज़रूरत नहीं है, आप इनको इसी तरीके से डाल दें या थोड़ा सा कूट के डाल दें, क्योंकि छिलके के अंदर भी बहुत सारे ऐसे प्रोटीन्स होते हैं जो हमारे दर्द को खींचते हैं और हमारे जो सूजन होती है ना घुटनों पे उसे ख़त्म करते हैं। तो इसको इस तरीके से डाल के लो टू मीडियम पे इसको धीरे धीरे आप आराम से पकने दें, कोई भी काम कर लें। अब जो इसमें अगली चीज़ डालेंगे दोस्तों वो भी हमारे दर्द के लिए बहुत अच्छा काम करती है। ये जो तेल बनेगा इतना अच्छा बनेगा कि आप इसे दिन में एक बार मालिश करें और कम से कम पाँच से दस मिनट मालिश करें, इसका रिजल्ट बहुत अच्छा मिलेगा आपको। वीडियो में आगे बताऊंगी कि आपको इसमें करना और क्या है। तो मैं इसमें डालूंगी दोस्तों एक टुकड़ा जिंजर का, बहुत फ़ायदेमंद होती है। जो हमारे घुटनों पे सूजन आ जाती है ना, घुटने के पीछे वाले पार्ट पे नसों का गुच्छा हो जाता है और वो बड़ी खिंचाव महसूस होती है उससे हमें। तो इस सबको डाल के आपको ये तेल धीरे धीरे पकाना है। तेल को पकने में कम से कम सात से आठ मिनट का टाइम लग जाएगा, तो आप बिल्कुल भी घबराएं नहीं। मैं आपको बताऊंगी कैसे पता चलेगा कि हमारा तेल रेडी हो चुका है। ये हमारी जो ब्लॉक नसें होती हैं, वेरिकोज वेन्स की समस्या है, या फिर हमें आर्थराइटिस है, जोड़ों का दर्द है, या फिर हमें गठिया है, इन सभी बीमारियों में ये हमारी कम से कम 99.9% इस बीमारी को ख़त्म कर देगा। आप इस रेमेडी को ट्राई ज़रूर कीजिए कम से कम एक महीने के लिए। जो तेल था ना वो रेडी होने वाला है क्योंकि हल्का ब्राउन हो चुका है। तो ये देखिए इसका कलर चेंज है पहले से। तो जो तेल था हमने बिल्कुल धीरे धीरे गैस पे पकाया है, फुल गैस पे आपको ये तेल नहीं बनाना है। तो तेल बिल्कुल रेडी हो चुका है। ये देखिए आप इसको इस तरीके से पहचान सकते हैं, जब इसमें थोड़े थोड़े से ना धुएं धुएं निकलने लगे तब आप समझ जाएं कि जो तेल था बिल्कुल रेडी है आर्थराइटिस की बीमारी के लिए, वात रोग के लिए, घुटनों के दर्द के लिए। अब हमें गैस की फ्लेम ऑफ कर देनी है और तेल को करना है ठंडा, क्योंकि गर्म तेल तो हम नहीं लगाएंगे दोस्तों। ठंडा करने पे कैसे मालिश करनी है और मालिश के बाद करना क्या है वो भी मैं आपको वीडियो में आगे बताने वाली हूँ। तो तेल अब हम इसे छान लेते हैं। तो ये देखिए जो तेल था वो मैजिक ऑयल बन चुका है, जो हम अमेज़ोन फ्लिपकार्ट से हज़ारों रुपए में ख़रीदते हैं, पर वो भी इतनी ज़्यादा आराम नहीं देगा जितना कि ये हमें आराम देगा। ये हमें नेचुरल तरीके से बिल्कुल ठीक करेगा। चलिए जो हमारे पैरों की वेरिकोज वेन्स है ना, उस पर आप इसे अच्छे से मालिश करें कम से कम पाँच से छः मिनट। अगर आपको हाथ की कहीं भी नसों में दर्द है तो आप थोड़ा सा तेल लें इस तरीके से और इसको इस तरीके से हल्के हल्के हाथों से मसाज करें। बहुत तेज़ या टाइट हाथों से मसाज आपको नहीं करनी है, इस बात का आपको बिल्कुल ध्यान रखना है। आपको हल्के हल्के हाथों से मसाज करनी है इस तरीके से। हो सके तो पाँच से दस मिनट आप अपने पैरों को, हाथों को, जहाँ भी दर्द हो थोड़ी सी सुबह की धूप लगा लें, आपको रिजल्ट बहुत अच्छे मिलेंगे। आप डॉक्टर से दवाई लाना बंद कर देंगे, घुटनों के दर्द की गोलियां खाना बंद कर देंगे जब आप इस होम रेमेडी को ट्राई करेंगे। रिजल्ट आपको बहुत बहुत अच्छे मिलेंगे। हो सके तो अगर आपको दर्द इससे ख़त्म ना हो दोस्तों, थोड़ी सी इसकी सिकाई कर लें गर्म पानी में टॉवल डाल के। अगर आपको आज की वीडियो थोड़ी सी पसंद आए, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें। मिलती।